नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष है इतिहास का आपका तीसरा अध्याय, जिसका नाम है ग्रामीण जीवन एवं समाज। तो विद्यार्थियों, आज हम इस तीसरे चैप्टर के प्रश्नोत्तरों को हल करने का प्रयास करेंगे। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले आपके समक्ष है पेज नंबर बयालीस पे रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले पांच सवाल। तो हम इसको क्रमवार देखते हैं। पहला सवाल है बच्चों, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी कब प्राप्त हुई? तो इसका जवाब होगा 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ। अब दूसरा है अस्थाई बंदोबस्त व्यवस्था यानी कि परमानेंट सेटलमेंट जो सिस्टम है वो किसके द्वारा लागू की गई? तो इसका जवाब होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। विद्यार्थियों, तीसरा सवाल है महालवाड़ी व्यवस्था की रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो इसका जवाब होगा हॉल्ट मैकेंजी। चौथा सवाल है थॉमस मुनरो ने कौन सी व्यवस्था कहाँ लागू की थी? तो इसका जवाब होगा थॉमस मुनरो ने रैयतवाड़ी व्यवस्था मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी यानी बम्बई प्रेसिडेंसी में लागू की थी। अगला सवाल है विद्यार्थियों, नील विद्रोह की शुरुआत बंगाल के किस जिले में हुई थी? तो इसका जवाब होगा नदिया जिला। आप यहाँ पे पश्चिम बंगाल का मानचित्र देख सकते हैं। यहाँ पे येलो कलर में यानी कि पीले रंग से अलग से दिखाया गया है नदिया जिले को। यहीं पे आंदोलन हुआ था जिसे हम लोग नील विद्रोह के नाम से जानते हैं। अब चलिए विद्यार्थियों, हम लोग कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस को हल करते हैं। इसमें पहला सवाल है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था कहाँ एवं किसके द्वारा लागू की गई थी? तो इसका जवाब होगा भू राजस्व संबंधी रैयतवाड़ी व्यवस्था मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में थॉमस मुनरो द्वारा लागू की गई थी। विद्यार्थियों, भू राजस्व व्यवस्था क्या होता है? भूमि का लगान जो सरकार वसूलती है उसे हम कहते हैं भू राजस्व। ठीक है, तो इसमें एक व्यवस्था है रैयतवाड़ी, जिसका हम लोग अध्ययन कर चुके हैं। अभी हमें सिर्फ प्रश्नोत्तरों को हल करना है। अगला सवाल है विद्यार्थियों, निज खेती व्यवस्था के तहत नील की खेती कैसे होती है? प्रश्न को एक बार फिर से सुनिए। निज खेती, निज यानी खुद की खेती। तो यदि हम एक किसान हैं और यदि हम निज खेती करते हैं तो निज खेती करने के लिए हमें क्या चाहिए? हमारे पास अपनी खुद की ज़मीन चाहिए। लेकिन विद्यार्थियों, जो अंग्रेज प्लांटर्स जो इंग्लैंड से भारत आए थे, क्या उनके पास उनकी खुद की ज़मीन थी? नहीं थी। तो ज़मीन नहीं थी तो निज खेती वो लोग कैसे कर सकते थे?
है ना? नहीं ना कर सकते थे। तो करने के लिए उन्होंने क्या कुछ किया उसी के बारे में हमें यहाँ पे लिखना है। तो चलिए विद्यार्थियों ध्यान से देखिए, नील की निज खेती का मतलब है बागान मालिकों द्वारा बहुत बड़ी ज़मीन खरीद लिया जाना या फिर पट्टे पर ले लिया जाना। विद्यार्थियों, होता यह था कि बागान मालिक पट्टे पे लेते थे, उतनी बड़ी ज़मीन खरीदते नहीं थे, है ना। और ढेर सारे किसानों को पारिश्रमिक देकर यानी कि मेहनताना देकर, है ना, मजदूरी देकर अपने अधीन रखते थे और उनसे खेती करवाते थे। किस चीज़ की खेती करवाते थे? नील की खेती करवाते थे। और विद्यार्थियों, नील की खेती में जो कुछ कठिनाइयाँ थी, खास करके निज खेती में, उसको आप समझ लीजिए। हालांकि निज खेती के लिए अधिक भूमि की जरूरत पड़ती थी, लेकिन बागान मालिकों को अधिक भूमि मिल नहीं पाती थी। आगे है, निज खेती के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि बागान मालिकों को निज खेती के लिए छोटे-मोटे खेत ही मिल पाते थे। और एक पॉइंट है बच्चों, जिस समय बागान मालिकों को निज खेती के लिए किसानों की ज़रूरत होती थी, उसी समय किसान भी अपने कामों में व्यस्त रहते थे, क्योंकि मौसम के हिसाब से बच्चों हमारे देश में खेती होती है। जब यहाँ चावल के लिए, चावल की खेती, धान की खेती जिस समय हम लोग करते हैं, ठीक उसी समय नील की खेती के लिए अंग्रेज़ों को चाहिए होता था मजदूर, जो कि उनको मिलना थोड़ा मुश्किल होता था। चलिए विद्यार्थियों, हम आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, बागान मालिक और किसानों के बीच होने वाले अनुबंध यानी कि एग्रीमेंट में क्या शर्तें रहती थी? तो इसको ध्यान से देखिए। अनुबंध व्यवस्था के तहत बागान मालिकों को किसानों यानी कि रैयतों के साथ अनुबंध करना पड़ता था, एग्रीमेंट करना पड़ता था। ठीक है, दोनों में एग्रीमेंट हो जाता था। किसके बीच? किसानों के बीच और बागान मालिकों के बीच। रैयत का मतलब किसान होता है बच्चों, है ना। अनुबंध के बाद बागान मालिक किसानों को कम ब्याज पर ऋण देते थे, कर्ज देते थे, है ना। रैयतों यानी कि किसानों को अपने ज़मीन के एक चौथाई भाग में नील की खेती करनी पड़ती थी। किसान फसल के उत्पादन हो जाने पर नील की फसल बागान मालिकों को सौंप देते थे। यहाँ तक तो बच्चों सब ठीक है, लेकिन इसके अगला पॉइंट आप देखिए। नील की फसल के बदले में नील प्लांटर्स किसानों को इतना कम मूल्य देते थे कि वे हमेशा कर्ज के चंगुल में फंसे रहते थे। तो बहुत ख़राब बात है बच्चों। बागान मालिक चाहते थे कि किसान अपने सर्वश्रेष्ठ मूल्य पर नील की खेती करें, लेकिन किसान ऐसा नहीं कर पाते थे, है ना। बागान मालिक चाहते थे कि किसान अपने सर्वश्रेष्ठ भूमि पर, है ना, जो उनकी जो सबसे अच्छी ज़मीन है उस पर नील की खेती करे, लेकिन किसान ऐसा नहीं कर पाते थे। ठीक है विद्यार्थियों, अब अगले सवाल को हम देखते हैं। रैयतवाड़ी व्यवस्था को दक्षिण भारत में क्यों शुरू किया गया था?
रैयतवाड़ी व्यवस्था के बारे में हमने अध्ययन किया है, तो चलिए देखते हैं। रैयतवाड़ी व्यवस्था को दक्षिण भारत में चालू करने का कारण यह था कि दक्षिण भारत में उत्तर भारत की तरह बड़े किसान नहीं थे, है ना। तो जहाँ पे बड़े किसान थे उत्तर भारत में, वहाँ वो लोग क्या किए थे, वहाँ पे अस्थाई बंदोबस्त यानी कि परमानेंट सेटलमेंट, जो कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का था, मैं बता चुका हूँ बच्चों, है ना। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था को दक्षिण भारत में चालू करने का कारण यह था कि दक्षिण भारत में उत्तर भारत की तरफ बड़े किसान नहीं थे। इस व्यवस्था के तहत रैयतों को अपनी कुल भूमि का, सॉरी, कुल आय का आधा भाग यानी कि एक बटा दो किसान को लगान के रूप में देना होता था। तो यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। अब अगला सवाल है, यूरोपीय बाजारों में भारतीय नील की मांग क्यों थी? यूरोप के बाजारों में भारतीय नील यानी कि भारतीय जो इंडिगो है उसकी मांग क्यों थी? तो इसका उत्तर है विद्यार्थियों, भारतीय नील की गुणवत्ता उत्कृष्ट थी और इससे कपड़ों में ज़बरदस्त चमक आती थी। यूरोप में जब औद्योगिक क्रांति यानी कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आई और वहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग काफ़ी पनपने लगा, उस समय न केवल इंग्लैंड बल्कि फ्रांस, इटली, जर्मनी कई देशों में भारतीय नील की बहुत ज़बरदस्त मांग थी और इस आपूर्ति को करने का काम ईस्ट इंडिया कंपनी करती थी। वह भारत से नील ले जाती थी और यूरोप के बाज़ारों में काफ़ी ऊंचे दामों पर बेचती थी। तो आप समझ गए होंगे बच्चों कि भारतीय नील की मांग क्यों अधिक थी यूरोप के बाज़ारों में। अब चलिए अगला सवाल है, नील की खेती के प्रति कंपनी की दिलचस्पी क्यों बढ़ी, है ना। नील की खेती के प्रति कंपनी की दिलचस्पी क्यों बढ़ी? तो देखते हैं हम। ईस्ट इंडिया कंपनी क्या थी? एक व्यापारिक कंपनी थी, यानी कि ट्रेडिंग कंपनी थी, जो वास्तव में व्यापार करने के उद्देश्य से ही भारत आई थी। भारतीय नील की गुणवत्ता काफ़ी अच्छी थी और यूरोप के बाज़ारों में उसकी मांग काफ़ी ज़्यादा थी। इसको देखते हुए कंपनी को लगा कि यह व्यापार काफ़ी फ़ायदे का हो सकता है। कंपनी को यह भी लगने लगा था कि भारत की राजनीतिक हालत अच्छी नहीं है और धीरे-धीरे राजनीतिक शक्ति भी कंपनी के हाथों में जा रही थी। यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। अब अगला सवाल है, अंग्रेजों ने कृषि में सुधार की आवश्यकता क्यों महसूस की, है ना। अंग्रेजों ने कृषि में सुधार की आवश्यकता क्यों महसूस की? तो देखिए इसको, 1765 में बंगाल की दीवानी हासिल करने के बाद कंपनी का उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व यानी कि लैंड रेवेन्यू प्राप्त करना हो गया था, माने कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आना चाहिए, ऐसा सोच रही थी कंपनी।
सन 1770 के बंगाल में भीषण अकाल के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था गहरे संकट में फंस गई थी। कंपनी के अफसरों को पॉइंट वाइज देखिएगा बच्चों, कंपनी के अफसरों को यह भी लगने लगा था कि अब कृषि में सुधार और भूमि में निवेश करना जरूरी हो गया था। तब अंग्रेजों ने भारतीय कृषि के क्षेत्र में भूमि व्यवस्था और भू राजस्व के अंतर्गत कई व्यापक परिवर्तन किए। यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। अब चलिए हम लोग अगला सवाल देखते हैं, रैयत नील की खेती करने से क्यों कतरा रहे थे? रैयत का मतलब बच्चों किसान, है ना। किसान नील की खेती करने से क्यों कतरा रहे थे? इसको पॉइंट वाइज देखिए। पहला पॉइंट है, अंग्रेजों के आने के पूर्व भारत में नील की खेती की कोई परंपरागत व्यवस्था नहीं थी। बिल्कुल स्वाभाविक बात है, हम लोग को नील की कोई विशेष जरूरत भी नहीं थी। दूसरा है, नील की खेती अच्छी भूमि में हो जाने की स्थिति में खाद्यान्न फसलों का अभाव हो जाता था। तीसरा पॉइंट है, कई किसान जो कि अंग्रेज बागान मालिकों यानी प्लांटर से कर्ज लेते थे, वे कर्ज के जाल में फंसकर अपनी आर्थिक स्थिति को खराब कर लेते थे। अगला है और अंतिम पॉइंट, भारतीयों के लिए नील का कोई व्यवहारिक उपयोग नहीं था। तो यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। अब अगला सवाल है, अस्थाई बंदोबस्ती के मुख्य प्रावधान क्या थे? अस्थाई बंदोबस्ती में क्या-क्या प्रोविजन था, क्या-क्या प्रावधान था? तो चलिए देखते हैं। अस्थाई बंदोबस्ती के तहत जमींदारों को भूस्वामी मान लिया गया। इस व्यवस्था यानी कि उनको क्या मान लिया गया? मालिक मान लिया गया, है ना। जमींदारों को क्या माना गया? भूस्वामी। इस व्यवस्था के तहत कंपनी को सीधे किसानों से अथवा रैयतों से लगान वसूलने के कार्य से मुक्ति मिल गई, है ना। क्योंकि लगान वसूलने का काम आप कौन करेंगे? जमींदार करेंगे। आगे देखिए, किसी क्षेत्र विशेष की संपूर्ण भूमि जिस पर रैयत खेती करते थे उनसे लगान वसूल कर ये जमींदार दस बट्टा ग्यारह सरकारी खजाने में और एक बट्टा ग्यारह खुद के लिए रखने का प्रावधान था। आगे है, इस व्यवस्था के तहत जमींदार अंग्रेजों के क्या बन गए? भक्त बन गए। ये स्वाभाविक बात है बच्चों, है ना, कि अंग्रेजों के ये भक्त बन गए क्योंकि इनको लाभ हो रहा था। आगे है, इस व्यवस्था के अंतर्गत जमींदारी को वंशानुगत बना दिया गया, यानी कि यदि जमींदारी अच्छी तरह से चल रही है तो जमींदार का बेटा अगला जमींदार होगा। यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। अब अगला सवाल है, महालवाड़ी व्यवस्था में खेती कैसे होती थी? तो इसको आप देख लीजिए, महाल का मतलब होता है एक संपूर्ण गांव। तो राजस्व इकट्ठा करने की जिम्मेवारी इसमें जमींदार को नहीं बल्कि गांव के मुखिया को होती थी। सभी लोग अपनी अपनी खेती तो करेंगे, लेकिन जो राजस्व है, जो लगान है, वो वसूलने का काम कौन करेगा? गांव का मुखिया, है ना। इस व्यवस्था के तहत पूरे गांव की जमीन पर गांव के सभी रैयतों का अधिकार माना जाता था और इसी के आधार पर सभी को भूमि कर का भुगतान करना होता था।
तो ठीक है बच्चों, अब अगला सवाल देखिए, किसान नील विद्रोह के लिए क्यों बाध्य हुए? जो हमारे किसान हैं वे नील विद्रोह के लिए क्यों बाध्य हुए, क्या परेशानी थी इनके साथ? तो पॉइंट वाइज देखिए, किसानों की सबसे कीमती और उपजाऊ भूमि उनसे छीनती जा रही थी। दूसरा, किसानों की जीविका का साधन लगभग समाप्त होता जा रहा था। किसानों की स्थिति बंधुआ मजदूरों जैसी होती जा रही थी और बागान मालिकों के चंगुल में फंसते जा रहे थे। आगे है, खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में कमी आने के चलते उन्हें भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। आगे है, अंग्रेज प्लांटर्स तरह तरह के कुचक्रों के माध्यम से कृषकों को यानी किसानों को सताने के कार्य में संलग्न थे। तो कई ऐसी चीज़ें थी बच्चों जिसके कारण नील विद्रोह के लिए किसान बाध्य हुए। अब देखिए आपके समक्ष आपका अंतिम सवाल है, नील आयोग ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा? बच्चों, नील आयोग क्या होता है? जब नील विद्रोह हुआ तो सरकार ने एक आयोग का गठन किया, ये जांच करने के लिए कि क्या कारण है कि नील विद्रोह हुआ, है ना। तो ध्यान से देखिए, सन 1860 ईस्वी में नील आयोग यानी कि इंडिगो कमीशन का गठन किया गया। नील आयोग को यह रिपोर्ट करना था कि आखिर किस कारण से यह विद्रोह हुआ। तो इसमें जो कुछ भी रिपोर्ट्स हैं उनको देखिए चार पॉइंट्स में अलग-अलग दिखाया गया है। नील विद्रोह की जिम्मेदारी नील बागान मालिकों यानी कि इंडिगो प्लांटर्स की बनती है। बच्चों आप समझ गए होंगे, किसानों का कोई दोष नहीं था, जो भी दोष था वो नील प्लांटर्स का था, बागान मालिकों का था। आगे देखिए, अधिसूचना यानी कि नोटिफिकेशन जारी की गई कि किसी भी किसान को नील की खेती के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। यानी कि 1860 में ये इंडिगो कमीशन ने कहा, नील आयोग ने कहा कि किसी को बाध्य नहीं किया जाएगा। आगे है, सभी विवादों का निपटारा विधि पूर्वक किया जाएगा, यानी कि जो कानून सम्मत होगा वही किया जाएगा। और अंतिम पॉइंट है, आयोग ने सभी रैयतों को वर्तमान अनुबंध यानी एग्रीमेंट को पूरा करते हुए अगली बार अपनी इच्छा से निर्णय लेने का अधिकार दिया। यानी कि इस बार आप लोग जो एग्रीमेंट है उसके अनुसार काम कर लो, है ना, खेत में जो फसल है उसे काट लो या जो करना है कर लो, और उसके बाद अपनी इच्छा से करने की इच्छा होगी तो करना और नहीं करने की इच्छा होगी तो नहीं करना। बच्चों एक बात मैं बता दूं कि अंग्रेज हमेशा कहते थे कानून का शासन, हमेशा वो लोग कहते थे कि हम लोग कानून का शासन करते हैं। लेकिन बच्चों आपको पता है कि बंगाल में नील विद्रोह तो हुआ, लेकिन इसके बाद बंगाल में भले ही नील का कारोबार कम हो गया, वहाँ पे उत्पादन कम होने लगा, वहाँ पे खेती कम होने लगी, लेकिन धीरे धीरे जो है प्लांटर्स जो है वो बिहार की ओर जाने लगे। और जैसा कि हम लोग जानते हैं गांधी जी का जो सत्याग्रह था, है ना, नील सत्याग्रह के बारे में आप जानते हैं 1917। तो कहने का मतलब है बच्चों कि जो काम बंगाल में बहुत पहले बंद हो गया वो काम फिर बिहार में होने लगा। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं बच्चों जो आप आगे इतिहास में पढ़ेंगे। तो अभी वर्तमान में इतना ही और यहीं पे मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। तो सभी प्रश्नों को मैंने हल करने का प्रयास किया है। आप कोशिश करेंगे कि आप अपनी तर, अपने तरीके से अपनी शब्दावली में अपनी वोकैबुलरी का प्रयोग करते हुए और भी अच्छे से उत्तर तैयार करेंगे। और इस पाठ को आप अच्छी तरह से एक बार दो बार ज़रूर पढ़ लीजिए और वीडियोस को भी आप कम से कम एक बार ज़रूर देखिए ताकि आपकी समझ जो है वो बेहतर रूप से विकसित हो सके। ठीक है बच्चों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद बच्चों।